28 अक्टूबर को एक बेहद डरावनी खबर राजस्थान से सामने आई। यहाँ कथित रूप से stamp paper के जरिए लड़कियों की नीलामी की जा रही है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने इस मामले का स्वतः संज्ञान लेते हुए राजस्थान सरकार से पूछा है कि इन अपराधों के खिलाफ क्या-क्या कार्रवाइयां हुई हैं। दरअसल दैनिक भास्कर की एक रिपोर्ट आई। इस रिपोर्ट में बताया गया कि कैसे जातीय पंचायत ग्रामीण इलाकों में लड़कियों को नीलाम कर रही है, कैसे गरीब परिवारों की बेटियां कर्ज न चुकाने की स्थिति में एक सेटलमेंट के तौर पर नीलाम कर दी जाएंगी और इसके तहत 8 से 18 साल की लड़कियों की नीलामी तय की जा रही है। नमस्कार, मेरा नाम दिव्यांशी है और आप देख रहे हैं दी लल्लन टॉप का महिलाओं से जुड़ा नया शो Zanana Republic. मेरे साथ हैं इंडिया टुडे की एग्जीक्यूटिव एडिटर Priti Chaudhary. आज हम Zanana Republic में दो अहम मसलों पर बात करेंगे। इस हफ्ते की दो बड़ी खबरें आई हैं महिलाओं से जुड़ी। सबसे पहले बात करेंगे राजस्थान के भीलवाड़ा से एक खबर आई है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने अशोक गहलोत सरकार को एक नोटिस जारी किया है। नोटिस किस बारे में है? लड़कियों की नीलामी। कुछ जो जातीय पंचायत वहां पर होती हैं वो लड़कियों की नीलामी करती हैं। पूरा मामला क्या है उसे समझेंगे। फिर बात करेंगे BCCI के उस फैसले की जिसमें महिलाओं और पुरुष क्रिकेटर्स को समान फीस देने की बात की गई है। पहले मुद्दे से शुरू करते हैं। प्रीति, आपसे जानना चाहेंगे जो राजस्थान से इस समय खबर आ रही है, जो मुद्दा इतना बड़ा वहां पर हो रहा है, क्या है, हमारे दर्शकों को आप अगर समझा पाएं।
देखिए, अगर ये सच निकलता है, क्योंकि एक ये न्यूज़ रिपोर्ट है, एक काफ़ी बड़ा न्यूज़पेपर है, उसने एक इन्वेस्टिगेशन की है और उस इन्वेस्टिगेशन में आ, कह रहे हैं कि उन्होंने पाया है, अभी तक कोई केस स्टडीज़ बाहर नहीं आए हैं, पर उन्होंने पाया है कि जो इतना बहुत एक लाइट डालता है दिवांशी, जो हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी इंडिया की बात करते हैं, जो हम बेटी बढ़ाओ बेटी बचाओ उसकी बात करते हैं, बेटी को आगे बढ़ाओ उसकी बात करते हैं, ये उसका जो डार्क साइड अगर हम देखें, जो अभी भी इतना ज़्यादा प्रोमिनेंट है इस कंट्री में, ये वो रिवील करेगा अगर इस ये में अगर केस स्टडीज़ और बाकी बाहर आए तो, क्योंकि NHRC ने इस न्यूज़ रिपोर्ट की एक suo moto कॉग्निजेंस ली है, खुद ही उसने ये देखकर उठाया है और media report है, काफ़ी बड़ा न्यूज़पेपर है जिसने ये इन्वेस्टिगेशन की है।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म। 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 अयो, हाँ, खुद ही संज्ञान लिया। media report एक हम्म। हाँ।
इन्वेस्टिगेशन क्या है, जो लोएस्ट कॉमन डिनोमिनेटर अगर हम कहें, जो आ, सबसे नीचे तबके का जहां पर फाइनेंशियली हो, सबसे पुअर जो स्ट्राटा है उसको ले लें।
हम्म। हम्म।
और देखिए, हम चाहे कितना भी बोल दें कि कास्ट कास्ट मैटर नहीं करती, और अगर हम राजस्थान में जहाँ पे कास्ट हम चाहे स्टूडियो में बोल लें नहीं मैटर करती, पर भाई वहाँ पर कास्ट ही मैटर करती है अगर आप गांव में हो तो। एक बिल्कुल ही जो राजस्थान में कास्ट मैट्रिक मान लीजिए, जो सबसे छोटी जाति माना जाता है उनके हिसाब से गांव में जो माना जाता है, वहां पर अगर आप उन्होंने कहीं लोन लिया है किसी से गांव में, भीलवाड़ा से काफ़ी सारे केसेस माने जाते हैं, मंडेर का पता अब मुझे क्योंकि अभी तक कोई केस स्टडी नहीं आई है, ये NHRC ने नोटिस लिया है एक रिपोर्ट का।
हम्म। जी जी। हम्म। मंडेर गांव गांव। ओके। ओके।
अब वो जो न्यूज़पेपर है उसको आ, बताना पड़ेगा कि ये कहाँ पर उन्होंने रिपोर्ट फाइल की, ये कहाँ से निकली है। अब काफ़ी सारे, एक तो भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट है आ, में काफ़ी सारे गांव हैं जहाँ से कह रहे हैं कि दो तीन रिपोर्ट्स आई हैं कि अगर किसी ने ऋण लिया है, लोन लिया है गांव में ही, मतलब ऐसा नहीं है कि किसी बैंक में लिया है कि मैंने अगर आपसे या किसी और से गांव में जैसा लेते हैं लोन लिया है और जब वो टाइम अप हो जाता है लोन वापस करने का और उनके पास पैसे नहीं बचते लोन वापस करने के लिए, तो वो ये डेट कैसे पूरा करते हैं।
जैसे चलते हैं गांव में इस तरह से। हम्म।
अब यही है, पचास रुपए का stamp paper सर्कुलेट भी हुआ है, हम भी दिखाएंगे इसमें, आप ज़रा उसकी फ़ोटो दिखा दीजिएगा।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
एक पचास रुपए का stamp paper पे एक ये कथित ऐसा ऐसा डील हुई है कि उसके अंदर आपने अपनी लड़कियां ऋण के तौर पर नहीं दिया तो हमारी लड़कियां आपकी हैं, ये लड़की हमारी आपकी है।
अगर आपने लोन नहीं चुक
और अगर कहा कहने में ये भी, सुनने में ये भी आया है कि अगर आपने वो लड़की साइन ऑफ नहीं की, stamp paper पर ये डील हुई है, ये बाहर आया है, एक नहीं कह रहे हैं, कहते हैं अनेकों डील हुई हैं, और अगर आपने अपनी लड़की को नहीं सौंपा उस डील के हिसाब से, तो जो उस लड़की की माता है, जो उसकी माँ है, उसके साथ रेप होगा। और ये सब पंचायत तय, पंचायत का इसमें पूरी हामी भरती है, पंचायत में ये डिस्कशन होता है, ये पंचायत ने
ये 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 अनाउंस हो रहा है, ये ये नॉर्मलाइज कर रखा है वहां पर।
अनाउंस कर रखा है। और ये पंचायत में से सरपंच हैं दो तीन, क्योंकि मैं अभी ये स्टोरी कर रही थी, पता इतना ट्रॉमेटाइजिंग लगता है जब आप ये करते हैं। मैं स्टोरी, मतलब मेरा शो अभी आधे घंटे में वही है, और मैं वो सुन रही थी, सरपंच बोल रहा है कि हाँ होता है हमारे गांव में।
हम्म।
अब कोई केस तो मिला नहीं है, पर एक सरपंच कह रहा है कि होता है, ऐसा हुआ है हमारे गांव में।
वहाँ और कई जो मैं वो पूरी रिपोर्ट पढ़ रही थी उसमें एक लड़की ने भी पूरी अपनी आप बीती सुनाई है। उसने कहा है कि मुझे 21 साल की उम्र में बंधक बनाया गया था, भागने की उसने कोशिश की लेकिन पकड़ी गई, कई बार बलात्कार हुआ उसकी, फिर भी वो उसके पिता कर्ज नहीं चुका पाए। तो इस तरह के कई रिपोर्ट्स, ये कितना डरावना है प्रीति, अगर इस तरह से देखा जाए कि आज के जमाने में ये सब हो रहा है। और कहाँ है प्रशासन और कहाँ है शासन यहाँ पर? क्या
दिव्यांशी, मैं पता बहुत छोटी थी, मैं बहुत बहुत छोटी थी, मैं स्कूल में थी तब, और एक जब आप पढ़ते हैं, आप खबर पढ़ते हैं, तब जर्नलिज्म मतलब एक और ही स्तर पर था, बहुत सारी ऐसी स्टोरीज आती थी जो आप देखते थे, आप कहते थे वाह क्या स्टोरी की है, आजकल बहुत कम दिखने को मिलती है वैसी।
हम्म।
जब मैं स्कूल में थी तो मेरे पिताजी एक मैगजीन लेके आए थे जिसके ऊपर एक महिला बनी हुई थी, कमला शायद नाम था उसका।
हम्म, हम्म,
और अगर आप देखें, मुझे अभी भी याद है, और थोड़े जैसे ना आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं वैसे ही मुझे अभी भी याद है कि अश्विनी सरीन एक बहुत जाने माने क्राइम रिपोर्टर हुआ करते थे, उन्होंने बाकायदा राजस्थान में जाकर एक महिला को खरीदा था और वो cover page, I think magazine, अब हम बोल नहीं सकते नाम, पर वो कवर पेज था, उस पर उस महिला की फ़ोटो थी जिसको खरीदा गया था।
हम्म, हम्म।
वो अपने घर पे लेके आए थे इस महिला को, उनकी शादी हो चुकी थी, उन्होंने बस ये नेक्सस एक्सपोज करने के लिए उन्होंने ये पूरा किया था।
हम्म, हम्म, हम्म। ये
और अब मैं देखती हूँ, जब मैं छोटी थी, मैं कम से कम मतलब कितना, मैं 20-25 साल की बात कर रही हूँ, मैं बहुत छोटी थी तब, और ये तब ये स्टोरी हुई थी। और तब मतलब आप हम सबको इतनी हैरानी हुई होगी, जो मेरे माता पिता हैं, मुझे पता है वो बात कर रहे थे, वो इतने हैरान थे। देखिए इसमें बदला क्या है, पचास रुपए के stamp paper पे अगर ये सच्चाई है और इस स्टोरी में सच है, पचास रुपए के stamp paper पे आपने अपनी लड़क, लड़, लड़की को किसी को दे दिया है।
और हम बात करते हैं कि दूसरे देशों में सीरिया, इराक में ये सब हो रहा है और कुप्रथाओं पर हम जमकर चर्चा करते हैं। हम राजस्थान बहुत दूर नहीं है यहाँ से, जहाँ पर ऐसा बताया जा रहा है, जो रिपोर्ट पूरी सामने आई है। एक और चीज़ आती है इसमें, जो मैं NHRC की पूरी रिपोर्ट भी पढ़ रही थी कि उन्होंने ये भी पूछा है कि राज्य सरकार किस तरह, ये जो पंचायत काम करती है, क्या वो उसको किस तरह से रेगुलेट कर रहे हैं, क्या वो जो पंचायती राज कानून है पूरा उसके अंडर काम कर रही है, तो क्या इसे कोई देख नहीं रहा है या जानबूझकर इग्नोर किया जा रहा है? ये तो बड़ा सवाल बनकर इस टाइम पर उभर रहा है।
दिवांशी देखिए ना, अगर मैं जब हम सब जब देखते हैं, मैं जहाँ से आती हूँ, मैं हरियाणा से आती हूँ, अब हम तो हंस भी लेते हैं, जैसे चलिए हमारे यहाँ महापंचायत हुई है, बोल दिया लड़कियाँ जीन्स नहीं पहनेंगी, हमारे यहाँ महापंचायत हुई है, बोल दिया कि लड़कियाँ फ़ोन नहीं लेके जाएंगी, ये आम सुनने में आता है।
हाँ, ये, हाँ। हम्म, हम्म।
ये भी सुनने में, ये भी एक मुजफ्फरनगर में महापंचायत हुई थी और जिस कम्युनिटी से मैं आती हूँ उसी कम्युनिटी ने की थी भाई, उन्होंने बोला था कि चाउमीन खाने से लड़के बिगड़ जाते हैं, वो मतलब हैवानी हो जाते हैं या जो भी उनका था।
हाँ, हाँ, हाँ। बिल्कुल, ये बड़ी खबर भी उस टाइम पर बनी थी, हाँ।
ऐसी ऐसी खबरें आती हैं, पंचायत में ये हुआ ये हुआ, आप हंस लेते हो, आप एक शो कर देते हो कि भाई ये क्या है, ये इतना दकियानूसी ख्याल, ये महापंचायत ने कैसा फरमान निकाला है। पर अगर आप ये देखें, एक पंचायत ने हामी भरी है, पंचायत ने बैठी है, इस डील के ऊपर तय हुआ है कि अगर उसने पैसे नहीं दिए तो तुम्हारी लड़की इसकी, और ये stamp paper पे डील हुई है। और ये इसमें जितना कल्पेबल मान लीजिए जिसने लड़की ली है उतना ही कल्पेबल वो पंचायत है जो इस पे बैठी है और इसने हामी भरी है और बोला है कि ऐसा ही होना चाहिए था।
उसमें एक और रिपोर्ट में मैं ये भी पढ़ने को आया कि अ, उससे समझ में ही आता है कि लोग जब इस तरह की चीजें होती, कोई डिस्प्यूट हो जाता है तो they approach these panchayats and everything, police के पास नहीं जाते।
बिल्कुल मैटर सेटल कर लेते हैं।
हाँ, कि अपने यहीं पर हो जाएगा ना, बात ज्यादा फैले, बात ज्यादा ना फैले।
हाँ बिल्कुल।
लड़कियों का अगर इस तरह का ये वाकई सच है तो ये कितना डरावना है किसी के भी लिए। वहां पर मैं, मैं इमेजिन भी नहीं कर पा रही हूँ कि वहां पर कितना डर लड़कियों में, महिलाओं में, और जो हो रहा है खरीद फरोख्त जैसा ये पूरा सिलसिला है। फिर उसके बाद ये भी कुछ बताया गया था कि वो लोग उन्हें बेचते हैं अलग-अलग स्टेट्स में, इवन विदेश भी वो भेजी जाती हैं। ये सच में, अ, इस तरह की चीजें ये बार-बार आती हैं, लड़कियों को लेकर बार-बार इस तरह की खबरें आती हैं। हम किधर जा रहे हैं, बस मुझे ये सोचकर हैरानी होती है हम कहाँ, कौन सी दिशा में जा रहे हैं। हम हमेशा जब इस तरह की खबरें आती हैं यही लगता है कि हम हमेशा बैकवर्ड्स जा रहे हैं। इसके अलावा एक और इस हफ्ते एक बड़ी ही आ, मतलब ये बिल्कुल ऑपोजिट है, एक एक सेलिब्रेटरी फॉर्म में एक महिलाओं के जो equal pay की बात हुई है, जिस पर हम सवाल उठाते रहे। आज जितना स्ट्रगल हुआ है, BCCI का ऐतिहासिक फैसला आया कि जो पुरुष क्रिकेटर्स हैं और जो महिला क्रिकेटर्स हैं उनकी जो फीस होगी वो समान होगी, match Fees जो होगी वो समान होगी।
Match fee, per match fee.
ये तमाम लोग इसकी तारीफ कर रहे हैं, आपको कैसा लगा?
मुझे तो एज अ वुमन, और मुझे मतलब मैं हमेशा ये कहती हूँ, हमारी पहले भी बातें होती हैं, मुझे लगता है कि जो महिलाएं बोल सकती हैं, जो कह सकती हैं, उनको ये चीज़ें सेलिब्रेट करनी चाहिए, बार बार मांगना चाहिए कि चलिए आपने ये, अब ये हो गया, अब अगला स्टेप क्या है आपका, अगला स्टेप देखना चाहिए।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
पर खुशी तो बहुत होगी, मतलब ज़ाहिर है कि महिलाओं को खुशी होती होगी, क्योंकि जो जेंडर पे जो जेंडर पे गैप की हम बात करते हैं, हर फील्ड में बात करते हैं, क्रिकेट में आपने कम से कम सेम किया है।
हम्म, जाहिर सी बात है। हम्म।
अब मैं ना बात कर रही थी पूनम यादव, लेग स्पिनर हैं, टीम में खेलती हैं, और वो मेरे शो पे आई थी, उन्होंने बहुत बढ़िया बोला था, क्योंकि इसमें ना बहुत सारे लोग हैं, हमारे न्यूज़ रूम में ही बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं भाई ऐसा नहीं हो सकता ना, ये सब चीज़ में आप इक्वालिटी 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 ले आते हो, इसमें कमर्शियल वैल्यू देखिए, जो मेन क्रिकेट होता है वो कमर्शियली वायबल कितना ज़्यादा होता है और महिलाएं कमर्शियली वायबल उनका नहीं होता है।
हाँ। कल हाँ। हाँ, इस
एक बहुत बड़ा ग्रुप है जो कहता है फेयर होना चाहिए, इक्वल में आप बार बार इक्वालिटी की बात ले जाती है, पर बात वो नहीं है ना।
हम्म।
देखिए 83 के पहले जब हमने वर्ल्ड कप जीता, उसके पहले जो हम कमर्शियल वायबिलिटी की बात करते हैं, कहाँ थी इंडियन क्रिकेट टीम? कहीं नहीं थी। आपने इन्वेस्ट किया, धीरे धीरे आपने उनको इस बढ़ने का मौका दिया, आपने उन्हें ये बनाया कि ये कर सकें।
बढ़ने का मौका दिया। हम्म।
और अगर बात चाहे BCCI एक कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन है, पर अगर इंडिया के लिए, भारत के लिए अगर आपकी मेल टीम जो पहनती है, फीमेल टीम अगर जर्सी पहनती है, उनके पीछे इंडिया लिखा होता है। जब टी ट्वेंटी था तो टेस्ट मैच मान लीजिए, महिलाएं जब खेलती थी उनको two and half lakh rupees मिलता था, मेल को फिफ्टीन लाख रुपीज मिलता था।
हम्म। हम्म।
आ, वही छः लाख मिलता था वन डे टी ट्वेंटी का, और इनको महिलाओं को वन लाख मिलता था।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो आपने वो गैप तो ब्रिज कर दिया है जो, और इससे आप देखिए आप पूरा विमेन एम्पावरमेंट में कितनी मदद करते हैं, क्योंकि जब पूनम यादव आई थी दिवांशी, उन्होंने एक साफ चीज़ मुझे बताई थी कि देखिए मैं एक बहुत छोटे से गांव से आती हूँ, मेरे पेरेंट्स ने देखा और मुझे आगे बढ़ाया, पर ऐसा नहीं था कि इतना सारा पैसा था हमारे पास कि हम कुछ कर पाए।
गैप देखा। हम्म। बिल्कुल।
अगर मैंने मैं इंडियन क्रिकेट टीम में भी चली गई, अब ये जो पैसा मेरे पास आएगा, कम पैसा नहीं है, काफ़ी पैसा, अगर ये दस मैच भी खेलती हैं काफ़ी काफ़ी पैसा आएगा आपके घर।
हम्म।
कहाँ स्पेंड करूंगी मैं? अपने न्यूट्रिशन पे स्पेंड करूंगी, मैं अपने लिए एक फिजियो, अपना पर्सनल फिजियो लेके आऊँगी, मैं अपनी जो कॉम्पिटेंस लेवल है उसको आगे करूंगी।
हम्म।
और मोस्ट इंपॉर्टेंटली मेरे पेरेंट्स फाइनली देखने शुरू कर जाएंगे कि चले लड़की पैसा तो बना रही है, क्योंकि हाँ वैल्यू ऐड हो जाती है फाइनेंशियली कि मेरी लड़की पैसा बना रही है।
वो उसमें वैल्यू वैल्यू दिख जाएगी। हम्म। बना रही है।
तो
एग्जैक्टली। प्रीति, अभी आप पूनम यादव की बात कर रही थी। आ, मैं मिताली राज का एक स्टेटमेंट पढ़ रही थी, एक उनके इंटरव्यू को देख रही थी और उसमें उन्होंने अभी जून 2022 में संन्यास लिया है और जब संन्यास लिया उसके बाद उनके इंटरव्यूज वगैरह आए और उसमें उन्होंने पूरे एज अ महिला cricketer, as a women cricketer क्या-क्या संघर्ष जो उनके पूरे रहे हैं, क्या-क्या स्ट्रगल रहे हैं, उनके बारे में भी उन्होंने खुलकर बात की। और उसमें एक सवाल आता है कि जो महिलाएं हैं उन्हें दोगुनी मेहनत करनी पड़ती है। जैसा कि अभी आपने कहा भी कि एक पैसा आ जाएगा तो वो उनकी वैल्यू बन जाएगी माँ-बाप के भी नजरों में। लोग भी सवाल पूछते हैं कि जेंटलमैन्स गेम होता है कि महिलाएं कैसे जा रही हैं, नहीं ये तो अच्छा महिला क्रिकेट जैसा भी कुछ होता है, ये सवाल उठता है। तो all I want to say is कि कितना फर्क पड़ेगा उन लड़कियों को जो इसमें एज अ करियर ऑप्शन बनाना चाहती हैं, खेलों में आना चाहती हैं, और सिर्फ इन्हें एक परस्यूट ऐसा ना माना जाए कि सिर्फ पुरुषों के लिए हैं या मेन के लिए हैं।
देखिए एग्जाम्पल तो सेट करेगा, क्योंकि अभी आगे बहुत पढ़ना होगा, बिकॉज अगर आप क्रिकेट में देखे चलिए, आपने मैच फ़ी तो उनकी सेम कर दी और कॉन्ट्रैक्ट फ़ी अभी भी बहुत डिफरेंट है।
हम्म। हम्म।
जो ए बी सी कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, चाहे मेल क्रिकेटर्स के अलग होते हैं और फीमेल क्रिकेटर्स के बहुत अलग होते हैं, बहुत अंतर होता है।
हम्म।
तो ये अगर क्रिकेट में ही देख लें, इसको क्लोज करना पड़ेगा ये गैप।
हम्म।
और, और जो खेल हैं देवांशी, अगर हम हॉकी देखें, हम कबड्डी देखें और बहुत सारे अनेक एथलेटिक्स में जितने हैं, और अगर जो टीम स्पोर्ट्स हैं, कोई कोई तो जो स्मॉल बास्केटबॉल टीम का देख लें, मुझे अभी भी पता है कि मैं इंडिया से बास्केटबॉल खेल चुकी हूँ और जब मैं कॉलेज में थी, इमेजिन ये इंडिया टीम थी, इंडिया की टीम, हम ही सब ने पैसे जुट कर एक टूर्नामेंट एंटर किया था कि हमको कहीं जाना था कि अब हम क्या करें, क्योंकि पैसा ही नहीं आ रहा था स्पोर्ट्स अथॉरिटी इंडिया से, तो हम ही ने पैसे जुटाए थे उस वक्त।
हम्म। ओके।
तो अगर आप ऐसा देख लीजिए, ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं और ये बहुत सारे और जो खिलाड़ी हैं इसमें कंकर करेंगे, बहुत मतलब अग्री करेंगे कि ये जो और खेल हैं उनका क्या, क्योंकि आपने चलिए क्रिकेट में एग्जाम्पल सेट कर दिया, पर और खेल हैं उनका क्या।
हम्म। हम्म।
कल ना हमारे एक और शो में एक डायना करके हैं, एक बहुत मतलब फर्स्ट या सेकंड क्रिकेटर हैं जो बहुत ही पुरानी, अभी तो आ, मतलब काफ़ी टाइम गुजर गया है, वो ही बता रही थी कि भाई उस टाइम पर जब उन्होंने, जब महिलाओं ने क्रिकेट खेलना शुरू किया था, वो अपनी जर्सी का अपना ही पैसा बना के अपना ही देती थी, मतलब टीम इकट्ठी हो जाती थी और चलिए जर्सी लेनी है इंडिया की तो अपने ही अपना ही मतलब कंट्रीब्यूट करती थी कि चलिए थोड़ा थोड़ा सब दे दो।
हम्म। अपना।
तो ऐसे ऐसे बढ़ेंगे तो कुछ होगा।
और, और शाहरुख खान ने भी कुछ इसी तरह का ट्वीट किया है कि sports being such an equaliser in more than one way, hoping it will pave the way for others to follow, या और चीजों के लिए भी राह बनाएगा।
शाहरुख खान को ये भी ट्वीट करना चाहिए था देवांशी के बॉलीवुड में भी इक्वल पे करिए। <laughs> मतलब जो दीपिका पादुकोण वगैरह जो मान लीजिए इतनी सारी हीरोइंस है, इनको भी तो कम पैसा मिलता है।
हम्म।
अब यही होगा कि भाई कमर्शियली वायबल मेल स्टार ज़्यादा है।
और जब ना लीडिंग एजेंसीज, अभी जैसे BCCI ने ऐसा किया, तो एक एग्जाम्पल जो मैं अभी बात कर रही थी, एग्जाम्पल सेट किया, लेकिन बड़ी कछुआ गति से होता है ये सारा काम कि अब ना बड़ा स्पेशल इवेंट सा हो गया कि ये लैंडमार्क डिसीजन है, वेरी गुड वेरी नाइस, काबिल तारीफ है, लेकिन ये ज्यादा क्यों नहीं होता? क्या ये इग्नोरेंस है कि बाकी जगहों पर, वही जो आपने बात की कि बॉलीवुड में नहीं हो रहा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की अभी 2022 में एक रिपोर्ट आई थी जो gender equality पर थी, उसमें भारत में जो gender equality की जो उसकी रैंक है, समानता, लैंगिक समानता में भारत 146 देशों में 135वीं रैंक पर है। उसके बाद कुल 11 ही देश बचे हैं जो भारत से नीचे हैं। 2016 में इंडिया की रैंक सतासी, एटी सेवन थी। हम इतना पीछे पहुंच गए हैं gender equality में, मतलब हो क्या रहा है ये समझ से बाहर है, किस तरह की चीजें हो रही हैं। एक और डेटा था कि पॉलिटिकल एम्पावरमेंट के मामले में इंडिया की रैंक 48 है, जो बहुत अच्छी हमको लग सकती है, लेकिन 2016 में ninth, we were on ninth position. तो यहाँ पर भी बहुत चीजें, और हम बार-बार जेंडर पर क्या होता है असल में, धरातल पर क्या हो रहा है, हम उस पर कौन बात करेगा, क्या कोई जेंडर बजट बनेगा, और कैसे देखना चाहिए, कैसे लेना चाहिए, and how can we help, मतलब आप क्या सोचती हैं इस पूरे मसले?
देवांशी, आपने जितने आंकड़े दिए ना, मैं इसमें से एक और आंकड़ा जोड़ लेती हूँ, क्योंकि मैं जब ये शो कर रही थी मैं अपना थोड़ा रिसर्च कर रही थी।
हम्म,
वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के हिसाब से अगर इंडिया को इक्वालिटी पानी है, मेल और फीमेल में जेंडर गैप कम करना है, बेसिक पे पैरिटी करनी है, इक्वालिटी करनी है, तो जिस स्टैंडर्ड से हम अब बढ़ रहे हैं हमको 132 इयर्स लगेंगे।
हम्म, हम्म, और अभी हाँ यहाँ पर yes that that is
132, 132 years लगेंगे टू बी इक्वल। तो अगर आपको कोई कह रहा है ना कि आप तो इक्वल हो, आप नहीं हो इक्वल, और आपको 132 इयर्स लगेंगे जैस गति से अगर अभी हम जा रहे हैं, तो थोड़ी गति तेज कर लीजिए।
और ये कछुआ गति जो, हाँ, और ये गति तेज तभी होगी जब सब लोग इसमें आई थिंक पार्टिसिपेट करेंगे। सिर्फ महिलाओं का मसला नहीं है, बात करना इसलिए इस पर जरूरी हो जाता है क्योंकि ये है समस्या है। प्रीति, हमने बहुत सारी चीजों पर डिस्कस किया, एक बड़ी डरावनी खबर आई, उस पर हमने बात की। अभी जो भी हम जनाना इस टाइम पर शूट कर रहे हैं, आज 28 अक्टूबर है, कोई अपडेट आती है तो डेफिनेटली हम आप तक पहुंचाएंगे। BCCI का जो डिसीजन है बहुत अच्छा लैंडमार्क डिसीजन है और आगे भी ऐसी चीजें होती रहनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया प्रीति, आप सब सब बातों पर चर्चा करने के लिए, विस्तार से बताने के लिए।
Thank you Divyanshi,
और हम अगले हफ्ते अपने दर्शकों से दोबारा मुलाकात करेंगे, एक बार फिर से आएंगे, एक नए मुद्दे के साथ आएंगे, क्योंकि महिलाओं के मुद्दों पर लगातार बात करनी जरूरी है। आधी आबादी है, हमारी आवाज भी मैटर करती है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया प्रीति फिर से।
thank you.